सॉम्प खाने के अद्बुत फायदे के बारे में जानकर आप बिल्कुल ही हैरान हो जाएंगे कि एक सॉम्प की इतनी सारे बेनफिट्स कैसे हो सकते हैं तो फ्रेंड्स सॉम्प के बारे में आप सभी जानते हैं लेकिन सारे और सधिये गुण होते हैं जो कि आपके सहत के लिए काफी फायदे मंद होता है तो इस वीडियो में पूरे डीटेल से आपको बताने वाली हूँ कि सॉम्प खाने से क्या कि आपको फायदे हो सकते हैं किस किस तरीके से आपको सॉम्प का प्रयोग करना चाहिए और किस तरीके से प्रयोग करने से आपको किन बीमारियों से छुटकारा मिल सकता है सब कुछ दिटेल से बताओंगी इसके पाले आपसे एक ही रिक्वेस्ट ह देखाल तो सॉम्प खाने आपको दूर करें लिएuddh refreshner के रूप में करते हैं लेकिन उनको सॉम्प के औस भीदियो नहीं पता नहीं होता है जिसके वज़झसे वेस्ट खास असने थे देख पांडेे मापको अश्टे तरीके से पता चलोगा कि सोप में सारे पोसकत्त्त्त्त्त् of कुमी को पूरी पूरी करते हैं और आपको स्वस्त रखते हैं तो चलिए अब मैं आपको वताती हूँ सौंफ खाने के अद्बुत फायदे के बारे में बात करते हैं जो ज्यात्तर लोग यूज करते हैं ओ है कि आपकी मुह की बदबु को दूर करने के लिए माउस फ्रेशनर की रूप में या सांसों की दू करना है इससे आपके मुह से बद्बु आना बंध हो जाएगा क्योंकि माउस फ्रेशनर के रूप में बहुत ही जादा मंद होता है मदद करता है आपके मुह की दूर करने के लिए और स्वास संबंदी बीमारियों को भी दूर करता है सेकेंड इसका बेनिफीट है कि पाचन आधा या एक चमश स्वाम का परयोग जरू करें इससे आपका जो पाचन सकती है श्टॉम होगा जल्दी से खाना पचेगा और आपको कब्द की समस्या भी नहीं होगी क्योंकि इसमें फाइवर भी काफ्री मात्रम पाया जाता है और इसका नेक्स्ट मेरिपीट है कि अगर आप अपने आखों की रोष्णी को बढ़ाना चाहते है या आखों से जूड़ी कोई समस्या है आखे आपकी लाल हो जाती आखों से पानी आता है या चस्म आप लगाते हैं तो आपको बहुत ही जादा फायद मन्द होगा अगर आप सौम का प्रयोग करते हैं इसके लिए उतर जाता है बहुत ही अच्छा नूसका है कियोंकि सूमब का प्रियूग करने से अपने बढ़ते से परिशान है वजन को कम करना चाहते हैं या मोटापा से परिसान है तो आप सॉम का प्रयोग कीजिए इससे आपको काफी फायदा मिलेगा क्योंकि सॉम का प्रयोग करने से अपका मेटावलीजम बूश्ट होता है जिससे आपका जो वजह ने बहुत ही तेजी से कम होने लगता है मोटापा की समस्या से प्रयोग करना है इसके लिए आपको रात को एक चमच्च सॉम को इगाल पानी में बिगो कर रखते ना है वा में इस पानी को हलका सब ब्वाहल करना है और यो जू जो म्या आपको पीने के तीस मिनट के बार ही आपको कुछ नहीं खाना है अगर प्रिए इस तरीके से सब प भी तेजी से कम होगा और आपका पाचन सक्ती भी श्रॉंग बनेगा पाचन से जूड़ी भी समस्या बिल्कुली ठीक रहेंगी क्योंकि आपको गया से समस्या उत्पन नहीं होगी और इस पाणी के पीने के वज़े से आपके बाल भी हेल दी रहते हैं और स्वास्त रहते हैं अगर आपके सरी में बैट कोलेश्टॉल की मातरा ज्यादा बढ़ गई हो क्योंकि आपके सरी में बैट कोलेश्टॉल की मातरा का बढ़ने का मतलब हुआ कि आपको अन्यकों तरह की बीमारिया उत्पन होती रहेंगी खास करके जब कोलेश्टॉल की मातरा आपके सरी में ब अगर आप कौफ से खांसी समस्या से परिसान है आपका कौफ नहीं निकल पा रहा है तो इसको निजात दिलाने में समकाफी सहायक होता है इसके लिए आपको सुम को भून लेना है और इस समको भून कर चाहें तो पड़ा बना सकते हैं नहीं तो भूने वे समको मिस्वी के खांसने में आपको प्रॉब्लम होती है तो इस समस्या से चुटकारा दिलाएगा अगर आप पूने हुए स्वाण का प्रेंग मिस्वी के साथ करते हैं तो इसका में भीट है कि अगर आप अपने दिमाग को स्वास्वास रखना चाहते हैं आप सब्सक्राइब करने से आप करना है आप साथ कर सकते हैं रात को सोने सब्सक्राइब करना चाहिए क्योंकि इसका नेक्ष्ट है कि अगर आपको सब्सक्राइब करना और नेंढ़ पाने के लिए इसके लिए आप रात को सोने से पहले एक ग्लास दूद के साथ एक चमस साम का परयोग कीजिए और सोने से आदर घंटा पहले आपको इसका परयोग करना इससे आपको अच्छी नीद आएगी आप बहुत ही रिलेक्स फिल करेंगे कौमजोडी थकान की जो समस्या होती है और रात को सोने से पहले दूद के सा लिए किसी भी तरीके से आपने डाइट में सामिल कर सकते हैं दीन में के बहुत ही ज़ादे मंद होता हैं अगर आपको रिंगल्स की समस्या है एंटी एजिंग की तरह काम करता है तो अगर आप सौम का प्रयोग करते हैं तो इससे आपके चेहरे पर जो रिंकल्स जुरिया आती है जो एज ढ़ने के बाद एज बढ़ने के बाद आपकी चेहरे पर जुरिया आने लगती है तो उसको दूर करता है आपके चेहरे को निखा तो आप इस तरीके से पर्योग कर सकते हैं अपने तुछा को निखानने के लिए जिनके बाल ज्यादा ज़ड़ते हैं है फॉल की समस्या है ग्रोथ तेजी से नहीं हो रही है उसको सॉम का पर्योग जरू करना चाहिए इस यह बहुत ही तेजी से होने लगती है बालों का ज़ करते हैं सुबाखारी पेट इससे भी आपको काफी फैयादा मिलेगा इसका नेक्ट में फीट है कि आपके खून की कमी को बहुत यह तेजी से दूर करता है क्योंकि अगर आप सौंप को मिस्री के साथ सेवन करते हैं तो इससे आपके सरीर में आयरें की कमी दूर हो जाती है तो फ्रेंट्स इस वीडियो मैंने आपको पूरे डिटेल से बता दिया है कि सौम खाने के क्या-क्या फायदे होते हैं और किस-किस तरीके से आपको सौम का प्रयोग करना चाहिए और किन-किन बिमारियों को दूर करने के लिए सौम का प्रयोग किस-किस तरीके से आपको करना चाहिए तो पूरी डिटेल से मैंने बता दिया है आई होप कि आपको अच्छे तरह के समझ में आ गया होगा तो फ्रेंट्स अगर आपको वीडियो थोड़ी भी यूच्फुल लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा जड़ा सेयर कीजिएगा और ऐसे ही और भी अच्छी घरेली उन उसके और इंफर्मेटिव वीडियो पाने के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब करके बेल आइगन को प्रेस कर लिजेगा ताकि हमारे आने माले वीडियो का नोटिफिकेशन साबको मिलता रहा है तो मिलते है फ्रेंट्स अपने नेक्ट वीडियो म आइसे इंफर्मेटिव वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद